नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep channel. दोस्तों आज हम लोग डेली Current Affairs में चर्चा करेंगे 16 जनवरी 2021 के विभिन्न समाचार पत्रों में से, जो कि आपके आगामी परीक्षा, चाहे वह सीएचएसएल हो, दिल्ली पुलिस हो, CPOSI, combined graduate level, intelligence bureau, NTPC, लगभग सभी परीक्षाओं के साथ-साथ स्टेट सर्विसेज के लिए भी ये लाभदायक सिद्ध होगी। तो आइए एक एक करके चर्चा करते हैं। आज के राष्ट्रीय मामलों में पहली खबर है India's first indigenously design and developed driverless metro car. दोस्तों केंद्रीय रक्षा मंत्री कौन है हमारे वर्तमान में? राजनाथ सिंह ने बीईएमएल के बेंगलोर कॉम्प्लेक्स में आयोजित एक समारोह के दौरान 15 जनवरी 2021 को भारत की पहली ड्राइवरलेस मेट्रो कार का अनावरण किया। दोस्तों Mumbai metropolitan region development authority के लिए स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित अत्याधुनिक ड्राइवरलेस मेट्रो ट्रेन का निर्माण बीईएमएल बेंगलुरु विनिर्माण सुविधा में किया जा रहा है। तो यह काफी महत्वपूर्ण है, यानी हमारा देश तेजी से आगे बढ़ रहा है और सबसे इसमें महत्वपूर्ण बिंदु क्या है? स्वदेशी, तो यानी आत्मनिर्भर भारत की ओर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। तो इस तरह से यह देख सकते हैं, वन लाइनर खबर है, सीधे सीधे पूछ लेगा कि ड्राइवरलेस मेट्रो कार का अनावरण किस शहर में किया भारत के रक्षा मंत्री ने। इस तरह से दो तीन प्रकार से प्रश्न बन सकते हैं। अब बढ़ते हैं, दूसरी महत्वपूर्ण खबर है डीआरडीओ यानी defence research development organisation develop India's first indigenously developed nine M M machine pistol ASMI A S M I. ध्यान रखेंगे इस पिस्टल का नाम क्या है? ए एस एम आई, यानी डीआरडीओ और भारतीय सेना ने संयुक्त रूप से, देखना यह महत्वपूर्ण हो जाएगा कि डीआरडीओ ने किसके साथ, यानी DRDO and Indian army have jointly developed India's first indigenous nine M M machine pistol, जिसका नाम क्या है? आशमी, ए एस एम आई, जिसका अर्थ है गर्व, आत्मसम्मान और कड़ी मेहनत, यानी self respect, pride, hard work. और हथियार को 4 महीने के रिकॉर्ड समय में इन्फेंट्री स्कूल महू और डीआरडीओ के apartment research and development establishment Pune, ये भी ध्यान रखना, महू में क्या है? इन्फेंट्री स्कूल, और पुणे में क्या है? Armament research and development establishment. किसका है यह? डीआरडीओ का है। तो इसके द्वारा यह डिजाइन और विकसित किया गया है। अब बढ़ते हैं, India took very decisive steps to deal with corona virus pandemic and its economic consequences.
आईएमएफ यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने भारत के उपायों की सराहना की है। भारत ने जिस प्रकार कोरोना नामक इस महामारी से लड़ा और साथ-साथ उसने अपने आर्थिक मामलों में बहुत सारे सुधार किए, उस पर जो है आईएमएफ की जो चीफ हैं कौन है? क्रिस्टालिना जॉर्जीवा। ये ध्यान रखेंगे, इससे पहले क्रिस्टीना लेगार्दे थी, अब क्रिस्टालिना जॉर्जीवा हैं। तो उन्होंने कहा कि कोरोना नामक महामारी और इसके आर्थिक परिणामों से निपटने के लिए भारत द्वारा उठाए गए निर्णायक कदमों की उन्होंने सराहना की और देश की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के लिए इस साल और अधिक प्रयास करने के लिए कहा है। तो आईएमएफ के प्रबंध निदेशक ने एक वैश्विक मीडिया राउंड टेबल डिस्कशन के दौरान यह बात कही और उन्होंने कहा कि भारत द्वारा उठाए गए आर्थिक सुधारों के जो कारण ऐसा हुआ है। तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष 26 जनवरी को अपनी वैश्विक आर्थिक रिपोर्ट भी अपडेट करने वाली है, तो ये भी ध्यान रखेंगे दोस्तों। थोड़ा सा आईएमएफ के बारे में जान लीजिए, इसका लोगो है, इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। इसकी स्थापना 1944 में हुई थी। इसकी जो डायरेक्टर हैं क्रिस्टलिना जॉर्जीवा, अभी हमने बताया। तो ये तीन चार फैक्ट हैं, इन्हें याद रखेंगे। अब बढ़ते हैं अंतर्राष्ट्रीय मामलों में। Donald Trump administration black list Xiaomi. तो दोस्तों यह कंपनी आप देख सकते हैं स्मार्टफोन की कंपनी है, इसे काली सूची में डाल दिया, जिसकी वजह से अमेरिका और चीन के बीच और तनावपूर्ण संबंध हो गए हैं। यानी यह कार्रवाई तब की गई है जबकि डोनाल्ड ट्रंप अभी 20 जनवरी को सत्ता से हट जाएंगे, एक सप्ताह भी नहीं बचा है। वहीं चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता झाओ लिजियान ने कहा है कि बीजिंग नई प्रतिबंधों को दृढ़ता से विरोध करता है और चीन ने जो है पूरी तरह से कह सकते हैं कि इस अमेरिका के इस कदम की घोर निंदा की है। दोस्तों रक्षा मंत्रालय के सैन्य संबंधों के चलते 9 कंपनियों को काली सूची में डाला है और जिन कंपनियों पर कार्रवाई की गई उसमें शाओमी कॉरपोरेशन एंड सरकारी विमान निर्माता company commercial aircraft corporation of China भी शामिल है। और इन कंपनियों के काली सूची में आने के बाद अमेरिकी निवेशकों को चीन की इन कंपनियों में अपनी हिस्सेदारी खत्म करनी होगी। इसके लिए अमेरिका ने इसे नवंबर 2021 तक का समय दिया है। तो यह इस तरह से कह सकते हैं कि अमेरिका और चीन के बीच फिर से तनावपूर्ण संबंध जगजाहिर है, लगातार चला रहा है। यानी कोरोना के पहले से ही संबंधों में खटास चली आ रही थी, व्यापारिक युद्ध चल रहा था, ट्रेड वार इन दोनों देशों के बीच चल रहा था, जिसकी वजह से विश्व की जो विकासशील अर्थव्यवस्थाएं हैं उनके ऊपर भी इसका प्रभाव पड़ रहा था दोस्तों। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि इससे जुड़े कार्यकारी आदेश पर अमेरिकी ट्रंप, जो अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप अब जो कि हटने वाले हैं, उन्होंने नवंबर 2020 में ही दस्तखत कर दिए थे। तो शाओमी कॉरपोरेशन ने अभी तक इस कार्रवाई की कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। और दोस्तों आपको बता दें कि एप्पल को यह पछाड़ कर तीसरी सबसे बड़ी कंपनी बन गई है। अमेरिका ने जब हुआवे, हुआवे कंपनी पर भी प्रतिबंध लगा चुका है, जिसके स्मार्टफोन पर गूगल की जरूरी सेवाएं बंद हो गई तो इसकी बिक्री पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। शाओमी के मार्केट शेयर में भी बढ़ोतरी हुई, लेकिन वर्तमान में इस निर्णय की वजह से एकाएक देखेंगे शेयर सूचकांक डाउन पड़ गए चीन की इस कंपनी के। तो यह जो है काफ़ी अच्छी खबर नहीं है खासकर चीन के लिए, और इस तरह से दोनों देशों के बीच में और गहरी ड्रिफ्ट बन गई है। अब बढ़ते हैं दोस्तों, after America Russia also parted from the free sky treaty. दोस्तों, मुक्त आकाश जो समझौता है या संधि है, उससे पिछले वर्ष 2020 में अमेरिका अपने आप को अलग किया था। तो ऐसे में चूंकि शक्तिशाली देश हैं अमेरिका, रूस, तो वह अपने रणनीतिक कह सकते हैं कि स्ट्रेटजिक जो उसकी कूटनीति है, उसकी डिप्लोमेसी है, उसको बनाए रखने के लिए, विश्व में अपने जगह को बनाए रखने के लिए रूस ने भी यह कदम उठाते हुए फ्री स्काई ट्रीटी से अपने आप को अलग कर लिया है। रूस और पश्चिमी देशों के बीच विश्वास बढ़ने का प्रतीक माना जाता था इसे, लेकिन इस संधि को से हटने के बाद यह समस्याएं आगे उत्पन्न होंगी। क्योंकि इससे क्या होता था, इस समझौते में शामिल देशों के विमान अन्य देशों के सैन्य परिसरों के ऊपर से उड़ते थे और वहां की सैन्य गतिविधियों की टोह लेते थे, लेकिन अमेरिका के बाद अब रूस भी में भी यह संभव नहीं हो पाएगा। तो जैसे यह विमान जा रहा है, इसकी पहचान करना कि किस प्रकार का कोई संदिग्ध तो नहीं है, लेकिन अब इन सब चीज़ों से यह अलग हो गए हैं। तो दोस्तों, इसमें तीन दर्जन देश शामिल थे, इसमें अमेरिका और रूस प्रमुख थे, लेकिन यह दोनों देश अलग हो गए हैं। इसमें शामिल देशों के विमान अन्य देशों के सैन्य प्रतिष्ठानों के ऊपर से उड़ सकते थे, इससे उन्हें सैन्य गतिविधियों और सैनिकों की संख्या के बारे में जानकारी मिल जाती थी। तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं ये दोनों देश अलग हो रहे हैं, कुछ अलग ही खिचड़ी पका रहे हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि समझौते के तहत पंद्रह सौ से ज्यादा उड़ानें हुई और इस समझौते का उद्देश्य सैन्य गतिविधियों के प्रति पारदर्शिता को कायम करना था। इसका मतलब है कि ये दोनों देश अब पारदर्शिता से दूर हो रहे हैं या कहीं ना कहीं कुछ नई नीति का निर्धारण करने का प्रयास करेंगे। तो इससे हथियारों के नियंत्रण में भी मदद मिलती थी, आपसी टकराव की आशंका कम होती थी। तो यह आप आने वाले समय के लिए अच्छी खबर नहीं है। थोड़ा सा जान लीजिए ओपन स्काई ट्रीटी क्या है। तो दोस्तों 1992 में फिनलैंड देश है दोस्तों, इसकी राजधानी हेलसिंकी है, वहीं पर हस्ताक्षर किए गए थे और यह 2002 से पूर्ण रूप से लागू हुई थी। वर्तमान में इस संधि में 34 सदस्य हैं, भारत इस संधि का हिस्सा नहीं है। किर्गिस्तान, जिसकी राजधानी बिश्केक है, इस संधि पर हस्ताक्षर किया था परंतु इसे पूर्ण रूप से लागू नहीं किया गया। इसी तरह से 2020 नवंबर में अमेरिका अपने आप को ओपन स्काई ट्रीटी से अलग करने की घोषणा की थी। तो ये तीन चार पॉइंट हैं, इसमें ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं समाचारों में विभिन्न राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व। तो इसमें आज हम बात करेंगे इंटेल अपॉइंट्स पैट गिलसिंगर को अपना नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया है, जो फरवरी 15 2021 से प्रभावी होगा। गेलसिंगर भूमिका संभालने पर इंटेल के निदेशक मंडल में भी शामिल हो जाएंगे और वह बॉब स्वान का, यानी इससे पहले इंटेल का कौन था कार्यकारी, मुख्य कार्यकारी, तो वो बॉब स्वान का स्थान लेंगे जो 15 फरवरी तक सीईओ बने रहेंगे। यह उनका चित्र है। और अबाउट पैट के बारे में जान लीजिए तो जेलसिंगर जो एक उद्योग के दिग्गज हैं, जो चार दशकों से अधिक प्रौद्योगिकी और नेतृत्व अनुभव के साथ इंटेल में 30 साल से हैं और जहां अपना कैरियर शुरू किए थे। तो दोस्तों पैट एक कह सकते हैं प्रसिद्ध प्रौद्योगिकी नेता के रूप में, यानी प्रौद्योगिकी टेक्नोलॉजिस्ट हैं, जो नवाचार और प्रतिभा विकास और इंटेल के गहन ज्ञान के एक विशिष्ट ट्रैक रिकॉर्ड के साथ है। यही कारण है कि उनको सीईओ नियुक्त किया गया है। दोस्तों थोड़ा इंटेल के बारे में जान लीजिए। इंटेल की स्थापना 1968 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर जो है कैलिफोर्निया में है, सांता क्लारा में, यूनाइटेड स्टेट। और इसके जो फाउंडर हैं गार्डन मूर और रॉबर्ट नोयस हैं। अब बात करते हैं दो, दोस्तों दूसरी जो महत्वपूर्ण हस्ती हैं डॉक्टर समीरा फाजली, यानी यह कश्मीरी कह सकते हैं कि कश्मीर से दूसरी ऐसी व्यक्ति हो रही हैं जो कि जोसेफ बाइडेन के प्रशासन में आ रही हैं। यानी अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जोसेफ बाइडेन ने अपने प्रशासन में कश्मीरी मूल की एक और महिला सम, डॉक्टर समीरा फाजली को शामिल किया है। इससे पहले आयशा शाह के बाद, यानी आयशा शाह के बाद यह दूसरी कश्मीरी मूल की महिला होंगी और फाजली को नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल के डिप्टी डायरेक्टर के पद पर तैनात किया गया है। Federal Reserve Bank of Atlanta में director of engagement for the community and economic development department के पद पर यह काम कर रही हैं वर्तमान में। कौन? समीरा फाजली जी। और वह पूर्व राष्ट्रपति बाराक ओबामा के प्रशासन में भी नेशनल इकोनॉमिक फोरम के वरिष्ठ सलाहकार के तौर पर काम कर चुकी हैं। यही नहीं, ओबामा प्रशासन में ही वह ट्रेजरी विभाग में भी सलाहकार रह चुकी हैं, एडवाइजर रह चुकी हैं। इससे पूर्व जोसेफ बाइडेन ने कश्मीरी मूल की आयशा शाह को व्हाइट हाउस की डिजिटल रणनीति में पार्टनरशिप मैनेजर के पद पर तैनात किया था। इस तरह से कश्मीर और हमारे भारत के लिए बहुत ही गर्व की बात है कि दो दो महिलाओं को यहां से चुना गया, खासकर कश्मीर से। अब बात करते हैं बैंक एवं वित्त संबंधी समाचारों में। आज हम बात करेंगे FSS partners India Post Payment Bank to promote financial inclusion, यानी वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने के लिए इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने वित्तीय सॉफ्टवेयर और सिस्टम, जिसे एफएसएस कहते हैं, के साथ साझेदारी की है, जो कि अंडरडोज्ड और अनबैंक्ड सेगमेंट में वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने के लिए है। तो सहयोग के तहत आईपीपीबी एफएसएस यानी आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम, इसको एईपीएस कहेंगे, यहां पर ध्यान रखेंगे इसको, और का उपयोग पूरे भारत में ग्राहकों को इंटरऑपरेबल और सस्ती डोर स्टेप बैंकिंग सेवाएं प्रदान करने के लिए करेगा। तो इस तरह से एफएसएस एक अग्रणी बैंकिंग डिजिटल भुगतान प्रोसेसर और एकीकृत भुगतान उत्पादों का प्रदाता है। तो यह छोटी खबर है, लेकिन ध्यान रखेंगे दोस्तों किसके किसके बीच में हुआ है, तो यह पूछ सकता है समझौता साझेदारी। अब बढ़ते हैं दोस्तों पुस्तकें और पुरस्कारों में। Honey Bee Network Creativity Inclusive Innovation Award 220, दोस्तों, देख रहे हैं कि लॉकडाउन की परिस्थितियों में भी बहुत सारे ऐसे लोगों ने कारनामे कर दिखाए जिसकी वजह से इस अवार्ड के कह सकते हैं लायक हैं। वह हैं बालाजी बाबूराव जाधव। दोस्तों, मध्य महाराष्ट्र के लातूर जिले के रेनापुर तहसील के अंतर्गत सांगवी गांव के यह निवासी हैं, जो honey bee network creativity inclusive innovation award 2020 के लिए जिनको चुना गया है। दोस्तों, यह पुरस्कार संयुक्त रूप से हनी बी नेटवर्क और जी आई ए एन द्वारा स्थापित किया गया है। यह पुरस्कार उन्हीं लोगों को दिया जाता है जैसे रचनात्मकता, नवाचार या पारंपरिक ज्ञान प्रथाओं। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने लॉकडाउन के दौरान भी अपने बच्चों को शिक्षा देते रहे ऑनलाइन के माध्यम से, प्लेटफॉर्म के माध्यम से। तो इस तरह से यह काफी चर्चा में आ गए, तो इस वजह से इनको यह पुरस्कार मिला। इससे पहले ही याद हो तो हमने खबर में चर्चा की थी, सोलापुर के ही थे प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक के रूप में काम करने वाले 32 वर्षीय रंजीत सिंह डिसाले को ग्लोबल वैश्विक शिक्षक पुरस्कार 2020 दिया जा चुका है। तो यह काफी चर्चा में रहती है, दोनों पॉइंट याद रखेंगे। अब बात करते हैं Vidya Balan short film Natkhat reached in Oscar 2021 race. यह 33 मिनट की इस फिल्म में विद्या बालन ने बतौर प्रोड्यूसर डेब्यू किया है, यानी पहली की यह फिल्म होगी जिसमें उन्होंने प्रोड्यूसर के रूप में आई हैं। तो फिल्म का वर्ल्ड प्रीमियर ट्रिबेका के we are one a global film festival यानी 2020 में भी किया गया था। इसके बाद इंडियन फिल्म फेस्टिवल स्टटगार्ट में भी इसकी स्क्रीनिंग की गई थी। फिल्म ने German star of India award अपने नाम किया। इसे लंदन इंडियन फेस्टिवल में भी, South Asian film festival, Florida film festival, इन सब में आमंत्रित किया गया था दोस्तों। तो मेलबॉर्न में इंडियन फिल्म फेस्टिवल में भी यह फिल्म दिखाई गई और film best of India short film festival में विनर भी रही। तो ये बहुत सारे पुरस्कार जीत चुकी है और इस तरह से विद्या बालन बहुत ही उत्साहित हैं इस फिल्म को लेकर के। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं international kids film festival is India's largest children film festival. तो यह जो है भारत का सबसे बड़ा चिल्ड्रन फिल्म फेस्टिवल है आई के एफ एफ। इसका उद्देश्य है कि दुनिया के दूर दराज हिस्सों में बच्चों को प्रेरित करने वाला सार्थक और विश्व स्तर का सिनेमा देना है। तो भारत, इटली, फ्रांस, दक्षिण कोरिया, ताइवान, किर्गिस्तान, अमेरिका के स्कूलों में चुने गए 45 सदस्यों की चाइल्ड ज्यूरी ने नटखट को सर्वश्रेष्ठ लाइव एक्शन शॉर्ट के लिए भी पुरस्कार दिया था। तो बहुत सारे पुरस्कार जीत चुकी है और यह अब क्या है, ऑस्कर के लिए नामित हुई है। तो फिल्म की कहानी में क्या है कि एक माँ के इर्द गिर्द घूमती है। वह देखती है कि उसका स्कूल जाने वाला बेटा सोनू परिवार के दूसरे मर्दों की तरह ही महिलाओं को गलत नजरों और अपमान की भावना से देखता है। तो यही 33 मिनट में इसको दिखाया गया है। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, थोड़ा ऑस्कर के बारे में जान लीजिए। यहाँ पॉइंट हमने दिया है, अमेरिकी संस्था American Academy of Motion Picture Arts and Sciences की ओर से दिए जाने वाला ऑस्कर अवार्ड की शुरुआत 16 मई उन्नीस सौ उनतीस, ये फैक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
ऑस्कर के इतिहास में सबसे सफल film Ben-Hur, Titanic, Lord of the Ring, Return of the King, तीनों फिल्मों को 11-11 ऑस्कर मिले हैं। ये भी फैक्ट इंपॉर्टेंट है। सबसे अधिक नॉमिनेशन पाने वाली फिल्म टाइटेनिक है, 14 कैटेगरी में नॉमिनेट किया गया था। इस तरह से एक्ट्रेस मैरी स्ट्रीप सबसे अधिक 14 बार नॉमिनेट हुई है। इसी तरह से सबसे अनलकी फिल्मों के तौर पर द टर्निंग पॉइंट और द कलर पर्पल का नाम आता है। 11-11 नॉमिनेशन के बावजूद उन्हें एक भी ऑस्कर नहीं मिला था। ये भी महत्वपूर्ण फैक्ट है। इस तरह से ये सारे फैक्ट दिए गए हैं, इसको ध्यान रखिएगा। एक्टर कैटेगरी में सबसे अधिक अवार्ड जीतने वाली film Look No Further Than Network और a streetcar named Desire है और दोनों ने तीन-तीन एक्टर कैटेगरी के अवार्ड जीते हैं। इसी तरह से एड्रियन ब्रॉडी 29 साल के हैं, सबसे कम उम्र के बेस्ट एक्टर का अवार्ड पाने वाले एक्टर हैं, जबकि हेनरी फोंडा 76 साल ने सबसे अधिक उम्र में यह अवार्ड पाया है। इसी तरह 1973 में रिलीज पेपर मून के लिए टैटम ओ नील को बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड मिला था। तब वह सिर्फ 10 साल की थी, जो कि सबसे कम उम्र में ऑस्कर पाने का रिकॉर्ड है। फिलहाल ऑस्कर समारोह कोडैक स्टूडियो में आयोजित किया जाता है। यहाँ 3332 लोगों के बैठने की जगह है। अगर सारे गेस्ट आ जाएं तो करीब 250 लोगों के लिए कुर्सी की व्यवस्था अलग से करनी पड़ती। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे, इसलिए हमने इसको यहाँ पर पेस्ट कर दिया, इन्हें जरूर देख लीजिएगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों खेल समाचारों में। Saurabh Chaudhary made world record in final one, यानी भारतीय निशानेबाज सौरभ चौधरी का यह चित्र देख रहे होंगे। राष्ट्रीय निशानेबाजी ट्रायल्स में पुरुषों के 10 मीटर एयर पिस्टल का खिताब अपने नाम किया। 19 साल के सौरभ ने फाइनल में 246.9 अंक के साथ विश्व रिकॉर्ड बनाया है। दोस्तों 60 शॉट के क्वालिफिकेशन दौर में 590 का स्कोर बनाया और फिर फाइनल में 246.9 के स्कोर के साथ अपने प्रतिद्वंदियों को पीछे छोड़ा। वहीं अमनप्रीत सिंह 244.5 दूसरे स्थान पर और शिव नरवाल तीसरे स्थान पर। और ये ध्यान रखेंगे कि विश्व रिकॉर्ड जो है 246.5 का है, जबकि इन्होंने कितना बनाया 0.9, उत्तरी कोरिया के किम सोंग गुक का है। और दोस्तों उधर महिलाओं में बात की जाए तो मनु भाकर ने महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल ट्रायल में पहला स्थान हासिल किया। मनु ने क्वालिफाइंग में 580 अंक बनाए और शीर्ष स्थान हासिल किया। इसके बाद फाइनल में 239.3 अंक लाकर जीत दर्ज की। वहीं तमिलनाडु की श्री निवेथा दूसरे और उत्तर प्रदेश की नेहा तीसरे स्थान पर रहीं। तो ये दोनों लोगों का देख लीजिएगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों, SAI appoint Nikolai as the middle and long distance coach of Indian athletics. तो भारतीय खेल प्राधिकरण ने बेलारूस, बेलारूस देश है जिसकी राजधानी मिन्स्क है, तो बेलारूस के हैं ये खिलाड़ी निकोलई स्नेसारेव को भारतीय एथलेटिक्स टीम का मध्य और लंबी दूरी का कोच नियुक्त करने की मंजूरी दी, जबकि दो साल पहले उन्होंने इस पद से इस्तीफा दे दिया था। निकोलई बहत्तर वर्ष के सितंबर के अंत तक नियुक्त किया गया है, जिनमें जुलाई अगस्त में होने वाले टोक्यो ओलंपिक का समय भी शामिल है। दोस्तों, वह 3000 metre steeplechase athlete Avinash Sable, जो कि पहले ही ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं, अन्य मध्य एवं लंबी दूरी के धावकों को कोचिंग देंगे, जो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने की कोशिश में जुटे हुए हैं। और दोस्तों, निकोलई ने फरवरी 2019 में तब भारतीय एथलेटिक्स के लंबी और मध्य दूरी के कोच का पद छोड़ दिया था, जब साबले, अविनाश साबले उन्हें उन, उन्हें छोड़कर अपने कोच अमरीश कुमार के मार्गदर्शन में ट्रेनिंग का फैसला लिया था। तो इस तरह से भारतीय एथलेटिक महासंघ के अध्यक्ष, ये भी फैक्ट याद रखिएगा, आदिले सुमीर वाला हैं, ने निकोलई की नियुक्ति की प्रशंसा की और उम्मीद जताया कि भारतीय मध्य एवं लंबी दूरी के धावकों के प्रदर्शन में सुधार होगा। तो ये तीन चार पॉइंट है, इन्हें ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं let us talk about some important fact में। कल ही हम लोगों ने नदियों की बात की थी, प्रायद्वीपीय भारत की नदियों की, तो बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों की चर्चा कर चुके हैं। अब हम लोग बात करेंगे अरब सागर में गिरने वाली नदियां। दोस्तों, लूनी नदी, इसका देख रहे हैं कि इसका उद्गम, देखिए सोर्स एंड इसका मुहाना, तो इसका उद्गम जो होता है अजमेर के नाग पहाड़ से, यानी अरावली पर्वत श्रृंखला में स्थित अजमेर के नाग पहाड़ से यह निकलती है। इसे देखिए, ये इस, इस नदी की जो खासियत है, मीठा और खारा जल दोनों है इसका, यानी कह सकते हैं इसका फ्रेश वाटर और सैलाइन वाटर दोनों के लिए जानी जाती है। दोस्तों, यह जैसलमेर तक इसका पानी मीठा होता है। जैसलमेर के बाद जैसे ही वह मरुस्थलीय भाग में जाती है, इसका, इसमें लवणता की मात्रा बढ़ जाती है। और दोस्तों, यह कह सकते हैं इंटरनल ड्रेनेज पैटर्न रिवर है, आंतरिक अपवाह वाली नदी है। और यह कच्छ के रण में जाके, गुजरात का कच्छ का रण सुना है, वहीं पर जाके विलीन हो जाती है। आइए मानचित्र में देखते हैं थोड़ा सा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लूनी नदी आ रही है, ये कच्छ के रण में विलीन हो जाती है। इसकी सहायक नदियां भी हैं, जैसे मीखणी, सूखणी, लावणी, ये सब सहायक नदियां हैं लूनी की, यह ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब इसी तरह से दूसरी जो महत्वपूर्ण नदी है साबरमती नदी, इसका सोर्स क्या है? Mewar in the Udaipur district of Rajasthan, यानी राजस्थान के उदयपुर जिले के मेवाड़ की पहाड़ी से इसका उद्गम होता है दोस्तों, किसका? साबरमती नदी का। दोस्तों, गुजरात का अहमदाबाद शहर इसी नदी के किनारे बसा है, गांधीनगर शहर इसी नदी के किनारे बसा है, और आगे जाकर यह खंभात की खाड़ी में गिर जाती है, यह ध्यान रखेंगे। और उसके बाद तीसरी नदी है माही नदी। माही नदी का उद्गम मध्य प्रदेश में विंध्यन पर्वत से होता है और इसका मुहाना भी खंभात की खाड़ी है, ये ध्यान रखेंगे। अभी मानचित्र में मैं समझाऊंगा।
जैसे साबरमती, माही, नर्मदा, ताप्ती, उत्तर से दक्षिण लगाने को आ जाए तो लगा दीजिएगा, यानी साबरमती, फिर माही, फिर नर्मदा, ताप्ती, ये चारों गल्फ ऑफ खंभात में ही गिरती हैं। दोस्तों माही नदी के बारे में विशेषता है कि यह कर्क रेखा को ध्यान रखेंगे, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार काटते हुए खंभात की खाड़ी में जाके गिरती है। अब यहीं पर याद रखिएगा कांगो नदी है जो विश्व की एकमात्र ऐसी नदी है जो इक्वेटर को दो बार काटती है, अफ्रीका महाद्वीप में बहती है। विश्व की सबसे अधिक हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर कैपेसिटी वाली रिवर है वो कांगो नदी। इसी तरह से अफ्रीका महाद्वीप में ही लिम्पोपो नदी, यहाँ साउथ अफ्रीका से निकल हिंद महासागर में जाके गिर जाती है। यह मकर रेखा को दो बार काटती है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन को। और इसी तरह से याद रखना ऑस्ट्रेलिया में फिट्जराय नदी है जो मकर रेखा को चार बार काटती है। तो ये चारों पॉइंट यहाँ याद रखना। और माही नदी विश्व की एकमात्र ऐसी नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है। इसकी सहायक नदी है सोम, जाखम, ध्यान रखेंगे। इसके बाद आती है नर्मदा नदी। यह दोस्तों अरब सागर में गिरने वाली प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, या कह सकते हैं कि अरब सागर में गिरने वाली यह भारत की सबसे लंबी नदी है। 1312 किलोमीटर लंबी है। मैकाल पहाड़ी में स्थित अमरकंटक चोटी से, अमरकंटक मैकाल की सबसे ऊंची चोटी क्या है? अमरकंटक है, 1037 मीटर ऊंची है। और यहीं से सोन नदी भी निकलती है, यहीं से नर्मदा नदी। और नर्मदा नदी की सहायक नदियां हैं तवा, दुद्धी, शेर, शक्कर, हिरन, ओरियन, ये सब सहायक नदियां हैं दोस्तों, याद रखेंगे। और इस तरह से यह एस्चुरी का निर्माण करती है, यहाँ पर जिसे ज्वार नद मुख कहा जाता है, न कि डेल्टा का। और दोस्तों यह भ्रंश घाटी में बहती है। और क्या इसकी विशेषता है? यह विंध्याचल पर्वत श्रेणी और सतपुड़ा पर्वत श्रेणी के मध्य बहती है। तो यह फैक्ट ध्यान रखेंगे, अभी मानचित्र में और दिखा देंगे। अब बढ़ते हैं तापी रिवर, उसी के दक्षिण में नर्मदा के तापी रिवर है, मध्य प्रदेश के मुल्ताई नामक हिल यानी बैतूल पठार, बैतूल जिले के मुल्ताई नामक पहाड़ी से इसका उद्गम होता है। दोस्तों ये भी एस्चुरी का निर्माण करती है, ये ध्यान रखेंगे। और यह भी ध्यान रखेंगे कि सत, अब जैसे विंध्याचल सतपुड़ा हो गई नर्मदा, उसके बाद सतपुड़ा और अजंता श्रेणी के बीच में तापी नदी बहती है और ये भी जाके खंभात की खाड़ी में गिर जाती है। यह तो चार प्रमुख नदियां रहीं। आइए इसको मानचित्र में देख लेते हैं। देखिए लूनी नदी की चर्चा कर लिया, साबरमती की कर लिया, माही नदी देख रहे हैं ना, ये देखिए कर्क रेखा को दो बार काटते ये खंभात की खाड़ी। नर्मदा नदी ये देख रहे हैं आप, ये आ रही है और ये जाकर इसके ऊपर विंध्याचल पर्वत श्रेणी, ये सतपुड़ा पर्वत श्रेणी है। इसी तरह से तापी नदी सतपुड़ा और अजंता श्रेणी के मध्य बहती है, ये भी भ्रंश घाटी में बहती है, ये भी एस्चुरी का निर्माण करती है। और सूरत शहर इसी नदी के किनारे बसा हुआ है, जो इंडियन डायमंड इंस्टीट्यूट भी है दोस्तों, ध्यान रखेंगे। अब ऊपर बढ़ते हैं जो छोटी छोटी नदियां, लेकिन ये भी कभी कभी आ जाती हैं। जैसे देख रहे हैं ना मांडवी और जुआरी नदी, गोवा में बहुत सारे कैसिनोज हैं तो जुआरी नदी याद रखना। तो मांडवी नदी कर्नाटक से आ रही होती है और इसका मुहाना गोवा के समीप यानी गोवा के तटीय यानी अरब सागर में यह गिर जाती है दोस्तों, बस इतना याद रखिएगा। और जुआरी नदी गोवा से ही निकलती है और गोवा में ही यह गिर जाती है, तो यह काफी महत्वपूर्ण है। देख, दोनों नदियां याद रखना, मांडवी और जुआरी। तो मांडवी नदी कर्नाटक से आती है और अरब सागर में गिर जाती है। और गोवा की जो राजधानी क्या है, पणजी, इसी मांडवी नदी के तट पर बसा हुआ है। और जुआरी नदी बताया ही कि गोवा में ही निकलती है, गोवा से ही जाकर गिर जाती है। उसके बाद शरावती नदी है, गरसप्पा जलप्रपात, शरावती नदी कर्नाटक से निकलती है और अरब सागर में जाके गिर जाती है। और जोग जलप्रपात इसी नदी के तट पर बना है, जिसे महात्मा गांधी या गरसप्पा जलप्रपात के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। यहीं पर एक और नदी है, याद रखना, गंगावेली नदी, इनका नाम याद रखना, कर्नाटक से ही निकलती है और अरब सागर में कर्नाटक के तट पर समीप गिर जाती है। फिर उसके बाद आता है भारत पूजा नदी। दोस्तों भारत पूजा पेरियार, भारत पूजा नदी तमिलनाडु से आ रही है और इसका मुहाना केरल के समीप यानी यहीं पर जाकर गिर जाती है, ये ध्यान रखेंगे दोस्तों। और ये केरल की सबसे बड़ी नदी है। इसी तरह से पेरियार नदी देखेंगे तो केरल से ही निकल रही है पहाड़ियों से और यह जाकर के अरब सागर में गिर जाती थी। ये जो छोटी-छोटी नदियां इनको भी याद रखिएगा। आइए मानचित्र में थोड़ा सा देख लेते हैं। यहाँ पर जैसे मैंने देखा ये पेरियार नदी है, इसी तरह से यहीं पे भारत पूजा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये तमिलनाडु से आ रही है। इसी तरह से यहाँ पर देख रहे हैं गोवा में मांडवी जुआरी। अपने हाथ से इसको पेंसिल से बना लेंगे तो कभी भूलेगा नहीं दोस्तों। अब बढ़ते हैं आप लोगों के सेक्शन में, जो कि बहुत ही सुंदर उत्तर दे रहे हैं। आइए देखते हैं आज उत्तर देने वालों में कौन-कौन लोग शामिल हैं। आज उत्तर देने वालों में है विश्वजीत कुशवाहा, स्वर साहा, मुस्कान हरुण शेख, खेतेश मंसूरिया, संजय नेगी, गोपाल नाग, बहात यूनिस, राजेश कुमार, रफीकत खान, सूरज उपाध्याय, उदय जी के, ज्योति गर्ग, सौरभ चौधरी, ध्रुव वाजपेयी, ज्योति गर्ग, मृत्युंजय पटेल, शिवानी चौधरी, पुष्पेंद्र किरार, शुभम रघुवंशी, सानिया कनवत, साहिल शर्मा करोलिया, विक्की, विशाल कुमार, आशुतोष कुमार, मनु शर्मा, विशाल सिंह, नीरज हिमता। इतने लोगों ने आज उत्तर और कमेंट दोनों किया है। बहुत ही अच्छा उत्तर दिया है सब लोगों ने। अब आज के प्रश्नों में आते हैं। पहला प्रश्न है, 15 जनवरी 2021 को भारत की पहली ड्राइवरलेस मेट्रो कार की शुरुआत किस शहर में हुई? चेन्नई, मुंबई, बेंगलोर या हैदराबाद? नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, डीआरडीओ ने किसके सहयोग से भारत की पहली स्वदेशी नाइन एम एम पिस्टल अस्मी विकसित की है? इसरो के, भारतीय सेना के, रूस या अमेरिका के? नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? न्यूयॉर्क, वाशिंगटन डीसी, पेरिस या शंघाई? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिकी सरकार ने किस देश की स्मार्टफोन कंपनी शाओमी कॉरपोरेशन को ब्लैक लिस्ट किया है? उत्तरी कोरिया, जापान, चीन या दक्षिण कोरिया? नेक्स्ट है, अमेरिका के बाद कौन सा देश ओपन स्काई संधि से अलग हुआ? रूस, फ्रांस, स्विट्जरलैंड या जर्मनी? नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटेल कंपनी ने किसे अपना नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया है? पैट गिलसेंगर, बाब स्वान, सुंदर पिचाई या इनमें से कोई नहीं। अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन ने नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल के डिप्टी डायरेक्टर के पद पर किसे नियुक्त किया है? विदुर शर्मा को, समीरा फाजली को, आयशा शाह को या रोहन शर्मा को? नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सी शॉर्ट फिल्म विद्या बालन की है जिसने ऑस्कर 2021 में की रेस में जगह बनाई है? दोस्तों याद रखना, इसमें नटखट, जलीकट्टू, शेमलेस ये तीनों शॉर्ट लिस्ट हुई हैं। अब इसमें आप और I am कलाम ये पहले आई थी, तो ये तीन ऑप्शन महत्वपूर्ण है। यह चार तो होगा ही नहीं, इसी तीन में आपको बताना है कि कौन सी विद्या बालन की फिल्म है। नेक्स्ट है, मनु भाकर एवं सौरभ चौधरी का संबंध किस खेल से है? टेनिस, टेबल टेनिस, निशानेबाजी या बैडमिंटन? और अंतिम प्रश्न है, नर्मदा नदी का उद्गम किस राज्य से होता है? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात या राजस्थान? तो इस तरह से इन दसों प्रश्न के उत्तर शीघ्र दीजिएगा। आशा करता हूं कि आज का वीडियो भी आप लोगों को अच्छा लगेगा और दोस्तों अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you दोस्तों।